नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, कक्षा पाँच तक के BED डिग्री वाले शिक्षकों की सूची तलब, छठे चरण या उसके बाद नियुक्त हुए शिक्षकों का मामला जो है वो सामने आया है। शिक्षा विभाग ने कक्षा एक से पाँच तक के BED योग्यताधारी वैसे शिक्षकों की सूची मांगी है जिनकी नियुक्ति छठे चरण या उसके बाद हुई है। इसको लेकर के विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र जारी किया है। साथ ही एक फॉर्मेट जारी किया गया है जिसमें शिक्षकों की पूरी विवरणी मांगी गई है। विभाग ने जिलों को लिखे पत्र में कहा है कि पटना उच्च न्यायालय के 6 दिसंबर 2023 को आए फैसले के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में वाद दायर किया गया है ताकि छठे चरण में सशर्त नियुक्ति शिक्षकों को राहत प्रदान की जा सके। मालूम हो कि पटना उच्च न्यायालय ने 6 दिसंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के आधार पर दिए फैसले में कक्षा एक से पाँच में BED की योग्यता को अयोग्य बताया था। न्यायालय ने कहा था कि कक्षा एक से पाँच तक से, में शिक्षक को की योग्यता डीएलएड है। विभाग ने जिलों से यह भी जानकारी मांगी है कि नियुक्ति से दो सालों के अंदर कितने शिक्षक छः महीने का ब्रिज कोर्स किए हुए हैं। तो देखिए, ब्रिज कोर्स तो अभी तक किसी ने नहीं किया है, पर सुप्रीम कोर्ट में यह मामला जो है वो गया है। यह अच्छी बात है। सरकार जो है वो शिक्षकों के हित में फैसला लेना चाहती है, शिक्षकों के हित में काम कर रही है। आगे सुप्रीम कोर्ट में देखिए क्या सब होता है, लेकिन पूरी उम्मीद है कि ये जितने भी छठे चरण में बहाल हुए हैं शिक्षक वन टू फाइव के लिए सभी की नौकरी सुरक्षित रहेगी। लेकिन आप सभी एकजुट रहिए, जहाँ से भी जो भी आप सभी को सुझाव दिया जाता है उसमें आप कहीं भी पीछे ना हटे। वैसे तो सरकार आप सभी के पक्ष में ही आगे बढ़ी है और देखिए क्या सब होता है। आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। पल पल के अपडेट मैं आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद सर।